सो हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे एक और नए इंटरेस्टिंग वीडियो में। सो गाइज आज की वीडियो होने वाली है बहुत ही ज़्यादा ओपी, क्योंकि आपने जो भी मेरी वीडियो स्क्रीन पर फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पर क्लिप देखी वही क्लिप के बारे में बात करने वाले। मतलब कि गाइज जो हमने हेडशॉट मारे फर्स्ट ऑफ ऑल क्लिप में, वही हेडशॉट यहाँ पर आप भी मारने वाले हो। आपके लिए मैं वही यहाँ पर ट्रिक लेके आया हूँ कि आपको इमोट के साथ यहाँ पर जो न्यू ट्रेंडिंग में अभी ट्रिक चल रही है हेडशॉट की, वो ट्रिक में यहाँ पर आपको कैसे यहाँ पर लगाना है हेडशॉट। कि गाइज अभी जो भी यहाँ पर मैं भी हेडशॉट मार रहा हूँ उसी ट्रिक पे मार रहा हूँ, तो वह इस ट्रिक के लिए कौन से स्टेप होंगे, कौन सी ट्रिक लगेगी ताकि आप भी मेरे जैसे यहाँ पर कॉपी टू कॉपी ऐसे यहाँ पर ओपी वाले हेडशॉट लगा पाओ। तो इसके लिए आपको करना क्या होगा, सब कुछ यहाँ पर एक एक करके बात बताऊंगा, एक एक करके यहाँ पर ट्रिक भी समझाऊंगा, एक एक करके आपको स्टेप भी यहाँ पर अच्छी तरह से समझाऊंगा ताकि आपको यहाँ पर ये ट्रिक समझने में भी आसानी रहे और आप आसानी से यहाँ पर जो भी यहाँ पर मैं हेडशॉट मार रहा हूँ वो भी यहाँ पर आप भी हेडशॉट यहाँ पर मार पाए। तो गाइस काफ़ी ज़्यादा ट्रेंडिंग में होने वाला है, क्योंकि गाइस अभी जो भी यहाँ पर हेडशॉट की ट्रिक चल रही है वन टैप की, तो उसके बाद यहाँ पर न्यू देख सकते हो इमोट वाला हेडशॉट की यहाँ पर ट्रिक अभी ट्रेंडिंग में चल रही है, तो काफ़ी ज़्यादा ट्रेंडिंग में भी रहने वाली है। तो आपको जल्दी से जल्दी सीखना होगा, तो इसी आपको सीखना है तो मेरी इस वीडियो को एंड तक देखना, क्योंकि एंड तक यहाँ पर आप वीडियो को देखते हो तो आपको अच्छी तरह से समझ भी आ जाएगा और अच्छी तरह से आप यहाँ पर मार भी पाओगे वैसा हेडशॉट। तो गाइज आपको क्या करना होगा, बिना स्किप किए वीडियो को देखना होगा। तो चलिए गाइज हमारे छोटे से इंट्रो के बाद हमारी जो ये वीडियो है उसको स्टार्ट करते हैं। सो, चलिए गाइज अब न्यू इमोट ट्रिक यहाँ पर वर्क करने के लिए आपको फर्स्ट ऑफ ऑल क्या करना होगा। तो गाइज फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पर आपको कस्टमर सेटिंग में कुछ चेंजेस करने होंगे। चेंजेस क्या करने हैं, यहाँ पर फर्स्ट ऑफ ऑल मेडिकिट का जो भी बटन है उसको यहाँ पर आपको साइज में मेंटेन करना होगा। मतलब कि आपको इतनी साइज करनी होगी ताकि आप आसानी से उसको टच कर पाओ, क्योंकि जो भी यहाँ पर न्यू इमोट हेडशॉट है वो यहाँ पर बहुत अहमियत रोल निभाता है मेडिकिट बटन और इमोट का बटन। तो गाइज यहाँ पर ये जो दोनों बटन है उसको आपको मैक्सिमम साइज में यहाँ पर आपको मेंटेन करना होगा। मतलब कि आप कितनी साइज में उसको आसानी से टच कर लो उतनी साइज यहाँ पर आपको रखनी होगी ताकि ये हमें जो हेडशॉट मारने में आसानी रहे। और गाइज जो भी फायर बटन की साइज है वो यहाँ पर 40 से 50 के बीच रख सकते हो। मैं यहाँ पर 42 में खेल रहा हूँ तो आप 42 में भी रख के यहाँ पर खेल सकते हो। तो गाइज फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पर आपको कस्टमर सेटिंग में चेंजेस करने होंगे। सेकंड यहाँ पर आता है हमारा रेड डॉट। गाइज यहाँ पर रेड डॉट बहुत अहमियत निभाता है ये हेडशॉट में। आपको गाइज यहाँ पर फर्स्ट ऑफ ऑल ये चेक करना है कि हमारा जो भी रेड डॉट है वो यहाँ पर एनिमी के पास यानी कि एनिमी के ऊपर लॉक नहीं होना चाहिए। अगर गाइज जब भी यहाँ पर एनिमी के ऊपर हमारा जो रेड डॉट है वो लॉक हो गया, ये हेडशॉट ट्रिक यहाँ पर आप वर्क करने गए और आपसे यहाँ पर रेड डॉट यहाँ पर एनिमी के बॉडी के ऊपर लॉक हो गया तो कभी भी यहाँ पर उसको हेडशॉट नहीं लगेगा, उसको ओनली बॉडी शॉट ही लगेगा। मतलब कि आपको यहाँ पर रेड डॉट है वो किस जगह पे रखना होगा। गाइज यहाँ पर आपका जो भी यहाँ पर रेड डॉट है, मतलब कि हमारा रेड डॉट होता है उसको आपको एनिमी के पास रखना है, मतलब कि रेड नहीं होने देना है, उसके आसपास रखना है ताकि आप उसे यहाँ पर ऑटो हेडशॉट नाम दे सको। मतलब कि न्यू इमोट हेडशॉट है, बट गाइज ये ऑटो हेडशॉट लगता है, इसलिए गाइज आपको जो हमारा एम और रेड डॉट होता है, मतलब कि एम का जो भी यहाँ पर रेड डॉट होता है वो रेड डॉट यहाँ पर आपको रेड नहीं होने देना है, मतलब कि एनिमी के आसपास रखना है ताकि आप आसानी से उसको हेडशॉट मार पाओ। तो गाइज ये टू स्टेप यहाँ पर थे जो हमने कंप्लीट कर लिए। अब बढ़ते हैं इस ट्रिक को यहाँ पर वर्क कैसे करना है, मतलब कि ये ट्रिक यहाँ पर लगाने के लिए आपको कौन से स्टेप फॉलो करने पड़ेंगे। तो गाइज यहाँ पर आपको मैं अच्छी तरह से स्लो मोशन में यहाँ पर ये ट्रिक को यहाँ पर अच्छी तरह से समझाऊंगा कि आपको ये ट्रिक को कैसे वर्क करना है। तो गाइज ये ट्रिक यहाँ पर वर्क करने के लिए फर्स्ट ऑल यहाँ पर आपको क्या करना होगा, गाइज आपको मैं स्लोमो में अच्छी तरह से समझाता हूँ, एक बार ना समझ आए तो मैं दूसरी बार भी समझाऊंगा, बट गाइज स्लोमो में समझाऊंगा तो ही यहाँ पर आप अच्छी तरह से समझ पाओगे। सो गाइज यहाँ पर आप देख सकते हो अपोनेंट मेरा यहाँ पर फ्रेंड ही है गाइज, और कोई नहीं है, अभी मेरा फ्रेंड है। देखो मैं मेडी मार रहा हूँ, फर्स्ट ऑल आपको मेडी लगाना है, बाद में आपके पास जो भी कोई भी इमोट है वो इमोट करना है। गाइज यहाँ पर ऐसा नहीं कि यही इमोट करना है, आपके पास जो भी इमोट यहाँ पर आपके इमोट कलेक्शन में अवेलेबल है उस इमोट को करना है। और अपने फ्रेंड यहाँ पर आप देख सकते हो मेरा जो रेड डॉट है, मतलब कि मेरा एम है वो भी रेड नहीं है, बट गाइज एनिमी मेरी तरफ आने की ट्राई करता है तो मेरा जो एम है वो डायरेक्टली उसके हेड के ऊपर ऑटोमेटिक यहाँ पर सेट हो जाता है और उसको यहाँ पर ओपी वाला हेडशॉट लग जाता है। तो गाइज आपको भी यहाँ पर कॉपी टू कॉपी इसी ट्रिक को यहाँ पर ऐसे ही काम करना होगा। मतलब कि आपको क्या करना है, फर्स्ट बॉल यहाँ पर आपको क्या करना होगा, फर्स्ट बॉल यहाँ पर आपको मेडी लगाना है। सेकंड यहाँ पर आपको एक कोई भी यहाँ पर इमोट कलेक्शन में से आपको एक इमोट करना है और उसी इमोट के करने के बाद यहाँ पर आपका जो एम है वो रेड डॉट होने नहीं देना है, मतलब कि रेड नहीं होने देना है और डायरेक्टली एनिमी के ऊपर डायरेक्टली ऑटो हेडशॉट लगाना है। तो चाहे गाइस यहाँ पर एनिमी लेफ्ट साइड से आ रहा हो या राइट साइड से आ रहा हो, किसी भी एंगल में आप इस हेडशॉट को यहाँ पर मार सकते हो। इसलिए गाइस यहाँ पर आपको क्या करना होगा, यहाँ पर एनिमी अगर स्ट्रेट आता है तो आपका फायर बटन यहाँ पर स्ट्रेट यहाँ पर ड्रैग करना होगा। एनिमी अगर लेफ्ट साइड से आ रहा है तो आपका जो फायर बटन है उसको यहाँ पर लेफ्ट साइड से ड्रैग करना होगा। अगर एनिमी राइट साइड से आता है तो यहाँ पर आपका जो फायर बटन है उसको राइट साइड में ड्रैग करना होगा। मतलब कि यहाँ पर तीनों डायरेक्शन में यहाँ पर आपको ड्रैग करना है एनिमी की यहाँ पर लोकेशन पहचाने के बाद, तो भी यहाँ पर वन टैप हेडशॉट है वो यहाँ पर मेरे जैसा आप लगा पाओगे। सो I hope कि गाइज आपको ये ट्रिक अब समझ में आ गई होगी। और गाइज अभी एक स्टेप हमारा बाकी है, मतलब कि यहाँ पर आपको प्रैक्टिस कहाँ पर करनी होगी। तो गाइज यहाँ पर प्रैक्टिस मोस्ट इंपॉर्टेंट है, क्योंकि बिना प्रैक्टिस के आप एक भी हेडशॉट नहीं मार पाओगे। इसलिए गाइज फर्स्ट बॉल यहाँ पर आपको प्रैक्टिस करनी होगी।
प्रैक्टिस यहाँ पर आप क्लैश स्क्वाड मैच में खेल सकते हो, मतलब कि क्लैश स्क्वाड में भी कर सकते हो। और अगर आप कस्टम में यहाँ पर ट्राई करना चाहो तो अपने फ्रेंड के साथ कस्टम में भी ये ट्रिक को यहाँ पर वर्क कर सकते हो। इससे आपको बहुत यहाँ पर फ़ायदा मिलेगा, यानी कि बहुत आसानी भी होगी कस्टम में करोगे तो आप इजीली यहाँ पर सीख भी जाओगे। इसलिए गाइस फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पर कस्टम में ट्राई करो, बाद में क्लैश स्क्वाड रैंक में या क्लैश स्क्वाड जो भी यहाँ पर बैटल है उसमें ट्राई करो और जैसे ही वर्क करे तो उस पर ऊपर और ज़्यादा यहाँ पर फोकस करो और उससे भी यहाँ पर ज़्यादा प्रैक्टिस करो, ताकि उसमें अगर आप बेहतर बन गए तो आपको यहाँ पर कोई नहीं रोक सकता ये हेडशॉट मारने में। इसलिए गाइस ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करना। सो आई होप कि गाइस आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए, क्योंकि एक लाइक से हमारा जो मोटिवेशन है वो काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो जाता है। और गाइस ऐसे यहाँ पर वीडियो यहाँ पर आपको चाहिए और आपको ऐसा भी लगे कि ये वीडियो मेरे फ्रेंड को शेयर करना चाहिए तो जल्दी से जल्दी अपने फ्रेंड को भी शेयर कर दो। और हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम यहाँ पर विजिट कर रहे हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब मारने के बाद पास में दिखने वाले बेल आइकन को प्रेस कर दो, ताकि इन फ्यूचर में जो भी हमारी न्यू वीडियोज़ है, ऐसी new trick tips and trick के ऊपर वीडियो है, उसकी नोटिफिकेशन आपको जल्दी से जल्दी मिल पाए। सो गाइज मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।